नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में जो सामाजिक सुरक्षा है उसकी स्थिति कैसी है, यानी इसे सोशल प्रोटेक्शन कहते हैं इंग्लिश में, कि सोशल प्रोटेक्शन का जो आज की डेट में सिचुएशन है भारत में वो कैसी है। और first of all sir situation तो बाद में जानेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये तो बता दो ये सोशल प्रोटेक्शन होता क्या है। फिलहाल सोशल प्रोटेक्शन के बारे में बात करेंगे कि सोशल प्रोटेक्शन कहते किसको हैं, फिर इसकी सिचुएशन के ऊपर चलेंगे, कंडीशन के ऊपर चलेंगे कि भारत में इसकी कैसी स्थिति है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ILO International Labour Organisation ने अपनी एक रिपोर्ट निकाली, वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट 2022, एशिया और प्रशांत के लिए क्षेत्रीय सहयोग रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में कहा गया जो बांग्लादेश है, अब देखिए भारत और बांग्लादेश का मैं कंपैरिजन कर रहा हूं कि बांग्लादेश के 28.4% यहां पर और भारत के अंदर कितना 24.4% यहां पर, मतलब कि अपने अपने देश में इतने इतने नागरिकों को सोशल प्रोटेक्शन के लाभ मिलते हैं। मतलब देखा जाए तो बांग्लादेश के नागरिकों को ज्यादा सोशल प्रोटेक्शन दिया गया है एज कंपेयर टू भारत से। इस रिपोर्ट में यह बात बोलेगी। सर काफी देर हो गई आपको ये सोशल प्रोटेक्शन करते हुए, ये है क्या, एटलीस्ट ये तो बताओ, फिर तो हम जानेंगे। हाँ? तो चलिए बात कर लेते हैं कि सोशल प्रोटेक्शन होता क्या है। देखिए, सोशल प्रोटेक्शन होता है एक तरीके से आप अपने भारत में अपनी सम, अपनी सरकार से उम्मीद करते हो कि अगर कल को देश के अंदर कोई ऐसी सिचुएशन आती है या फिर आप ऐसे एरिया के अंदर रह रहे हो जहां पर बाढ़ आ जाती है, भूकंप आ जाता है, या फिर जैसे अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन का पेंडेमिक हमें देखने को मिला, तो उस कंडीशन में जो गवर्नमेंट है वो आपके साथ कैसा बिहेव करती है। मतलब कि आपको क्या खाने के लिए उन्होंने अनाज प्रोवाइड करवाया, आपकी जब जॉब नहीं थी, आर्थिक मंदी मंदी हो गई होगी या फिर भूकंप आ गया होगा या जो भी सिचुएशन आई होगी, तब गवर्नमेंट ने आपके लिए वहां पर क्या-क्या बेनिफिट्स प्रोवाइड किए, क्या-क्या अपॉर्चुनिटी जो गवर्नमेंट ने वो आप लोगों की दी। यानी एक तौर से जो गवर्नमेंट है और जो एक आम आदमी है उनके बीच का एक म्यूचुअल एग्रीमेंट होता है सोशल प्रोटेक्शन। मतलब आप उम्मीद करते हो कि कल को अगर देश में कोई आपत्ति आती है कि भाई जैसे कोई बीमारी आ गई, तो आप उम्मीद करते हो कि गवर्नमेंट मेरा ख्याल रख लेगी, मुझे भूखा नहीं मरने देगी, वो मेरी जॉब का वो सही ढंग से ध्यान रख लेगी, मैं अपने बच्चों के ऊपर स्वास्थ्य के ऊपर सही से खर्च कर पाऊंगा या फिर शिक्षा के ऊपर सही से खर्च कर पाऊंगा। तो सोशल प्रोटेक्शन वो होता है, मतलब इसमें सारा को कवर किया जाता है, खासकर इसमें गरीब बच्चे, जो कमजोर वर्ग के जो लोग हैं उनको इसमें ज़्यादा कवर किया जाता है, जो बूढ़े लोग हैं, जो बच्चे हैं, जो महिलाएं हैं, उनको यहाँ पर कवर किया जाता है कि यहाँ पर सबको कवर किया जाएगा, सबको यहाँ पर प्रोटेक्शन दिया जाएगा, जो बेसिक नीड है उनकी, जो बेसिक ज़रूरत है उनको ध्यान में रखा जाएगा।
ये एक म्यूचुअल एग्रीमेंट होता है। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को सोशल प्रोटेक्शन समझ में आया होगा। फिलहाल उसके लिए एक डेफिनेशन भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि social protection system help individual and families, खासकर कौन से जो पुअर हैं और जो वल्नरेबल हैं, मतलब कि ऐसे लोग जो कमजोर वर्ग से आते हैं, जो कभी अगर क्राइसिस हो गया, कोई मतलब कि कोई भी संकट आ गया, तो उस वक्त कोई उनको शौक लगा है तो वहां पर गवर्नमेंट उनको सहयोग के लिए खड़ी है, उनकी जॉब ढूंढने के लिए, उनको जॉब अच्छी प्रोवाइड करने के लिए जो गवर्नमेंट है, इंप्रूव प्रोडक्टिविटी, भाई उनकी स्किल को इंप्रूवमेंट करने के लिए गवर्नमेंट तैयार है, वहां पर अलग अलग इनिशिएटिव या प्रोग्राम चलाए जाते हैं। इसके अलावा investment in health and education for their children and protect and protect the ageing population, यानी कि जो बूढ़े लोग हैं उनका ध्यान में रखना। तो ये सब चीजें जो हैं वो सोशल प्रोटेक्शन के अंडर आती है। और इसकी रिपोर्ट जो है वो ILO के द्वारा निकाली गई है, जिसमें बताया गया है कि भारत के अंदर 24.4% लोगों को ही सोशल प्रोटेक्शन मिला हुआ है, यानी कि अगर कुछ भी होता है तो भैया यहाँ पर कुछ ना कुछ तरीके से इनको लाभ मिल जाएगा सोशल प्रोटेक्शन का। जबकि बांग्लादेश में 28.8% तक सोशल प्रोटेक्शन है, यानी बांग्लादेश हमसे काफी ज्यादा आगे है एज कंपेयर टू परसेंटेज के अंदर मैं बात करूं। ऑब्वियसली भारत की पॉपुलेशन ज्यादा है, बांग्लादेश की पॉपुलेशन कम है, इसलिए परसेंटेज का वेरिएशन हमें देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं इस रिपोर्ट में और क्या-क्या बातें बोली गई हैं। एक ग्लोबल की अगर मैं बात करूं सोशल प्रोटेक्शन की, तो ग्लोबली लेवल पे अगर हम बात करते हैं तो देखिए मंगोलिया हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, सिंगापुर हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, यहाँ पर 100%, देखिए 100% सामाजिक सुरक्षा यानी सोशल प्रोटेक्शन नेटवर्क है। जबकि म्यांमार हो गया, कंबोडिया हो गया, यहाँ पर 10% से भी कम सोशल प्रोटेक्शन के बेनिफिट हमें देखने को मिलते हैं। और कम कवरेज की अगर मैं बात करूं, जो इस रिपोर्ट में बोला गया है एशिया प्रशांत क्षेत्र में अगर जो चार श्रमिक हैं, जो चार लेबर हैं, उनमें से तीन काम के दौरान अगर वो बीमार हो गए, उनको चोट लग गई, तो उनको कोई सुरक्षा वहां पर मिली हुई नहीं है। तो देखिए कितनी गंभीर बात होगी यहाँ पर। चार लोग काम कर रहे हैं, उन चार लोगों में से अगर तीन लोगों को कुछ भी हो जाता है, उनको बीमारी हो जाती है, उनको चोट लग जाती है, कोई इंजरी हो जाती है, तो उनको कोई भी प्रोटेक्शन वहां पर नहीं है। सबसे बड़ी गंभीर बात यह हमारे सामने निकल कर आती है। और जीडीपी जिन देशों की कम है उनके अकॉर्डिंग हम बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर हमारे सामने निकल कर आते हैं अफगानिस्तान, भारत, नेपाल, पाकिस्तान, जहां पर जो अपने श्रमिकों को पांच परसेंट से भी कम कार्यक्षति कवरेज कवर करते हैं। तो ये भी बहुत ज़्यादा एक सीरियस इशू है। इसके अलावा असमान कवरेज हमें देखने को मिलता है। असमान कवरेज का मतलब होता है, देखिए 2020 तक वैश्विक आबादी केवल 46.9% कम से कम उनको एक सोशल प्रोटेक्शन दिया ही जाता था, कम से कम एक तो मिलता था, जबकि 53.1% यानी कि 4.1 बिलियन लोगों को पूरी तरह से असुरक्षित छोड़ दिया गया। मतलब कल को इनकी जॉब गई तो भैया तुम खुद संभालो, पेंडेमिक आया भाई तुम्हारी जॉब गई तो तुम संभालो, सरकार उसमें कुछ नहीं करेगी। अगर तुम्हें भूख लगी है, फ्लड आया है, भूकंप हो गया है, तो सरकार उसमें कुछ नहीं करेगी, तुम संभालो। यानी कि ये पूरे भारत की बात नहीं कर रहा हूँ, ये ग्लोबली बात चल रही है यहाँ पर। ओके, रिपोर्ट में आगे कहा गया कि दुनिया में जो काम करने वाले, यानी कि जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है, उनका एक बड़ा हिस्सा 69.4% यानी 4 बिलियन लोग केवल आंशिक रूप से, यानी कि पार्शली वो उनको benefit दिए गए हैं, बाकियों को लगभग असुरक्षित ही, मतलब कि थोड़े बहुत पार्शली या फिर कहें कि बिल्कुल ही असुरक्षित उनको नहीं रखा गया है। लैंगिक असमानता के अंदर हम बात करते हैं तो पुरुष ज़्यादा इनको सोशल प्रोटेक्शन मिला हुआ है एज कंपेयर टू महिलाओं से, उसमें वेरिएशन जो वो 8% का वेरिएशन हमें देखने को मिलता है। मान लें कि चालीस पर, चालीस परसेंट पुरुषों को benefit मिल रहा है, वहीं 32% महिलाओं को मिल रहा है, यानी 8% का वेरिएशन हमें देखने को मिल जाता है महिलाओं और पुरुष के बीच में। एक जेंडर इनइक्वालिटी भी हमारे सामने इसमें निकल कर आती है। भारत के पर्सपेक्टिव में बात कर लेते हैं। देखिए, सामाजिक सुरक्षा में कम निवेश। रिपोर्ट में कहा गया कि जो सामाजिक सुरक्षा यानी सोशल प्रोटेक्शन, सोशल प्रोटेक्शन के अंदर अपेक्षाकृत कम निवेश के कारण, यानी कि भारत इसमें ज़्यादा भी निवेश करती नहीं है, इन्वेस्टमेंट करती नहीं है, जिससे क्या होता है भारत के अंदर जो भारतीय आबादी का केवल 24.4% गैर अंशदानी, यानी कि इसका मतलब हो गया non contributive, non contributory benefit, यानी कि जो एक तरीके से समझिए पेंशन स्कीम होती है ना, पेंशन स्कीम का जो लाभ नहीं उठा पाते, जिनको आपने सुना होगा इतनी एज हो जाती है तो सरकार उनको कुछ ना कुछ प्रोवाइड करवा देती है पैसा कि हाँ आप पैसा ले लीजिए, थोड़ा बहुत आपको 2000 रुपये महीना, 1500 रुपये महीना मिल जाएगा। तो उस तरीके से इनको इतना कम आ, कहेंगे कि प्रोटेक्शन दिया जाता है या फिर इतना कम लाभ दिया जाता है कि उससे गुजारा भत्ता भी नहीं हो पाता। कवरेज में असमानता, देखिए जो कंट्रीब्यूटरी स्कीम है, कंट्रीब्यूटरी मतलब कि जो पेंशन स्कीम होगी या फिर नॉन पेंशन स्कीम हो गई, उसमें क्या होता है, पेंशन स्कीम में तो ज़्यादातर जो फॉर्मल सेक्टर में जो लोग हैं वही मतलब उसका benefit उठा पाते हैं, बाकी के लोग सभी तो नहीं है ना भाई जो फॉर्मल सेक्टर के अंदर लगे हुए हैं। हमारे देश में से बड़ा हिस्सा तो इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर है। इनफॉर्मल सेक्टर का मतलब होता है कि भाई एक तरीके से जो रेड़ी चलाने वाले हो गए, जो ठेला चलाने वाले हो गए, जो स्ट्रीट वेंडर हो गए, वो जो लोग हैं वो इनफॉर्मल सेक्टर में आते हैं, यानी कि उनकी वर्क हिस्ट्री को कोई प्रोफाइल ही नहीं है, वो कहाँ पर जॉब लगे हुए हैं उनका कुछ भी अता पता नहीं है, तो इनफॉर्मल सेक्टर है, तो वहां पर उनका जो प्रोटेक्शन है, सोशल प्रोटेक्शन, वो बहुत ज़्यादा कम है। अभी फिलहाल अगर मैं बात करूं हाल ही की पहल में रिसेंट एक्टिविटी के अंदर हम बात करते हैं तो देखिए हमारे देश में एक Mahatma Gandhi national rural employment guarantee programme यानी मनरेगा स्कीम चलती है। वो मनरेगा स्कीम इतनी बढ़िया है कि कम से कम जो श्रमिक है, जो लेबर है, उनको 100 दिन का तो रोजगार मिलता है, यानी इसमें लगभग लगभग दो सौ उनचास रुपये एक दिन के दिए जाते हैं। अब एक दिन को दिया जाना, आप दो सौ इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, यानी कि लगभग लगभग यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो पच्चीस हज़ार रुपये उनको सौ दिन में मिल जाते हैं। पच्चीस हज़ार इनको सौ दिन में मिल रहे हैं। तो ये आप इसमें कंट्रीब्यूटरी स्कीम और नॉन कंट्रीब्यूटरी यानी कि pension scheme, non pension scheme अगर हम बात करते हैं, उससे काफ़ी ज़्यादा बेटर है ये चीज़। तो ये देखती नहीं है भैया किसको किसने कंट्रीब्यूटरी स्कीम में आता है, किसको नॉन कंट्रीब्यूटरी स्कीम के अंदर आता है। ये तो भैया सीधा ही हर घर में से सौ लोगों को, मतलब एक इंसान को सौ दिन के लिए काम यहाँ पर मिलता है, वो गारंटी पर वो चीज़ प्रोवाइड कराई जाती है। अगर आप आसपास के अपने क्षेत्र में देखेंगे तो जाकर पता करिए, वहाँ पर बहुत सारे लोग जो हैं वो मनरेगा में लगे हुए हैं। अभी फ़िलहाल जैसे मैंने अभी यहाँ पर जो रेलवे स्टेशन है वहाँ पर ट्रैक के ऊपर काम करने वालों को देखा तो बहुत सारा काम जो है वो मनरेगा को दिया गया है, वहाँ पर लोग लगे हुए हैं। क्लियर। इसके अलावा सामाजिक सुरक्षा संबंध भारत सरकार की जो विभिन्न पहलें हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए पर मतलब कि जो गवर्नमेंट है उन्होंने क्या क्या चीज़ें और चला रखी हैं ताकि लोगों को सोशल प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकें। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना चलती है हमारे देश में, राष्ट्रीय पेंशन योजना है, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है, अटल पेंशन योजना हो गई, राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी वित्त विकास निगम हो गया हमारे सामने, हाथ से मैला उठाने वालों के लिए पुनर्वास हेतु स्वरोजगार योजना हो गई। इसके ऊपर भी मैंने एक सेशन किया था कि भाई जो लोग जो हैं अपने हाथों से ह्यूमन का जो एक मतलब कि कहें कि जो लेटरिन साफ करने वाले हो गए, जो सीवर सब सीवर साफ करने वाले हो गए, वो अपने सीधे डायरेक्ट हाथों से वो चीज़ें उठा रहे हैं, तो भारत सरकार ने उसके ऊपर प्रतिबंध लगा रखा है। और जो लोग इस काम में लगे हुए थे तो उनको वापस किसी दूसरे काम में लगाया जाए ताकि वो अपना रोजगार चला सके। तो इन सब चीज़ों के लिए भारत सरकार ने कुछ स्कीम चला रखी हैं। अब अंतर्राष्ट्रीय यानी ILO, ये क्या है? International Labour Organisation, ये है क्या? देखिए ये एक ट्राइपार्टाइट यूनाइटेड नेशन एजेंसी है। ये जो है तीन लोगों को एक साथ लेके आती है, यानी गवर्नमेंट हो गए, एम्प्लॉयर हो गए, वर्कर्स हो गए। एक सौ सत्तासी देश हैं इसके अंदर और भारत इसका मेंबर है। ये क्या सेट करती है भाई? ये लेबर स्टैंडर्ड सेट करती है, पॉलिसीज को डेवलप करती है, अलग अलग प्रोग्राम चलाती है प्रमोट करने के लिए, ताकि क्या प्रमोट भाई डिसेंट वर्क दिया जाए हर इंसान, या मतलब कि जिसमें औरत और आदमी दोनों को सही ढंग से उनको काम प्रोवाइड कराया जाए। इसने नोबेल प्राइज जीता था 1969 के अंदर, इसको बनाया गया था 1919 के अंदर। इस कौन सी ट्रीटी के अंदर? वार्सले ट्रीटी के तहत इसको बनाया गया था। ये एफिलिएटेड एजेंसी है लीग ऑफ नेशन की। इसके अलावा become the first affiliated specialised agency of the UN in 1946। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर हो गया हमारे। अब यहाँ पर अन्य रिपोर्ट क्या क्या प्रकाशित करती है? सामाजिक संरक्षण रिपोर्ट यानी कि social dialogue report, world employment and यहाँ पर देखिए world world employment and outlook, एक मिनट इसका कलर बदल लेते हैं, हाँ सोशल आउटलुक ट्रेंड हो गया, World employment and social outlook हो गया यहाँ पर, वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन जो आज हमने पढ़ी है ये हो गया, ग्लोबल वेज रिपोर्ट हो गया, ये सारी जो रिपोर्ट हैं इसके द्वारा प्रस्तुत की जाती हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आया होगा कि सोशल प्रोटेक्शन क्या होता है, भारत में इसके कैसे क्या क्या हाल है और भारत सरकार ने सोशल प्रोटेक्शन को इंप्रूव करने के लिए कौन कौन सी स्कीम चला रखी है और जो ये सोशल प्रोटेक्शन ILO के द्वारा जो रिलीज की गई है, ILO का और क्या क्या काम है, इंडियन लेबर ऑर्गेनाइज इंडियन क्या International Labour Organisation का क्या क्या काम है। उम्मीद करता हूँ ये सारी तमाम बातें आपको बहुत अच्छे से कवर हो गई होंगी। तो समझ में आई है तो मुझे कैसे बताएंगे, लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को शेयर करके, कमेंट करके, इन सब चीज़ों से आप मुझे बता सकते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है। तो बस आज के लिए इतना था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.